हेलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है एक और नहीं वीडियो में आयश्मान भारत योजना या फिर प्रदान मंत्री जन अरोगे योजना जिसके तहट आपको 5 लाग तक का सलाना एलाज बिनकुल फ्री में भारत सरकार की तरफ से दिया जाता है यह benefit उन सभी लोगों को मिलता है जिनका नाम आयश्मान लिस्ट में पहले से add होता है काफी सरे लोग ऐसे हैं जिनका नेम आयश्मान लिस्ट में add नहीं है जिसकी वज़ए से वो यह benefit नहीं ले पाते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि किस तरीके से अगर आपका नेम भी आयश्मान लिस्ट में add नहीं है तो आप खुझ से अपना नेम उसमें add कर सकते हैं new enrollment के जरिए नए portal का use करके नए portal पे हाली में एक नए feature को start किया गया है जिसमें आप एक new enrollment कर सकते हैं यानि अगर आपका नाम आईश्मान लिस्ट में नहीं है तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि आप eligible हैं या फिर नहीं आईश्मान लिस्ट में अपना नेम add करने के जिए तो सबसे पहले आपको आईश्मान भारत योजना के इस नए portal पे आना होगा इसका link आपको description box में मिल जाएगा homepage पे आने के बाद में यहाँ पे आपको नीचे scroll करना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले तो लॉग इन कर लेना है बगएर login किये यहाँ पे आप आईश्मान लिस्ट में name add करने के लिए request नहीं डाल पाएंगे eligibility check नहीं कर पाएंगे new enrollment नहीं कर पाएंगे तो यहाँ पे आपको login as में दो option दिखाए देंगे beneficiary and operator तो आपको beneficiary के option को select करना है उसके बाद में अपना एक mobile number यहाँ पे एंटर करके verify के option पे click करना है जैसी आप verify करते हैं उसके बाद में आपके mobile number पे एक OTP send किया जाएगा OTP आपको enter करना है दिएगे capture को fill करना है और यहाँ पे login के option पे आपको click करना है जैसी आप login करेंगे तो आपके सामने next interface कुछ इस तरीके से आ जाएगा जिसमें आपको state, scheme, district और search by का option दिखाई दे जाएगा लेकिन यहाँ पे कहीं पे भी आपको new enrollment का option नहीं दिख रहा है तो इसके लिए सबसे पहले आपको उपर जो URL दिया गया है आप अगर mobile phone से open कर रहे है तो यहाँ पे आपको इस URL पे click कर देना है क्लिक करने के बाद में यहाँ पे इसे कॉपी कर लेना है कॉपी करने के बाद में यहाँ पे इस URL को दुबारा से पेस्ट कर देना है और जैसी आप पेस्ट करेंगे तो देखें यहाँ पे आपको राइट साइड में सर्च लिखावा दिखाई देगा तो यहाँ पे आपको इसको edit करना है, search के option को यहाँ से आपको इसको हटा देना है, slash आपको जैसे लगा है वैसे ही लगा रहने देना है, तो search के option को हटा के यहाँ पे आपको slash के आगे new enrollment इस तरीके से type करना है, और type करने के बाद में यहाँ पे आपको search कर देना है, जैसी अपनी state को select करने का option मिल जाएगा अपनी state को और scheme को select करने के बाद में यहाँ पे आपको proceed का button मिल जाता है इस पे आप click करेंगे जिस यह आप click करेंगे तो आपके सामने एक form open हो किया जाता है जिसमें आप से आपके primary member के detail मांगी जा रही है अब यहाँ पे primary member की detail में आपको सबसे पहले तो primary member का name देना है यानि जो भी घर का मुखिया है घर का बड़ा है उसका name यहाँ पे आपको दे देना है उसके बाद में यहां से आपको gender select कर लेना है male, female यहाँ से आप select कर लेंगे उसके बाद में यहाँ पे आपको year of birth को select करना है यानि आपको पूरी date of birth नहीं देनी है जो भी primary member यहाँ पे आपने add किया है उसका जो भी year of birth होगा वो यहाँ पे आपको enter कर देना है year of birth को enter करने के बाद में यहाँ पे आपको जो भी primary member है उसके father का name enter करना है और नीचे आपको id type को select करना है जिसमें एक id proof आपको select करना होगा राशन कार्ड, birth certificate और भी काफी सारे option यहाँ पे आपको मिल जाएंगे तो उसमें से एक id type आपको select करना है और उसी का number यहाँ पे आपको id number में enter करना होगा यह से भी detail आपको अच्छे से fill करनी है उसके बाद में यहाँ पे आपको category को select करने का option मिल जाता है जिसमें आप अगर OBC से हैं तो यहाँ पे OBC का भी option दिया गया है ST, SC और General सभी option यहाँ पे आपको दिये गए हैं तो यहाँ से आपको category को select कर लेना है उसके बाद में यहाँ पे आपको upload copy of ID का एक option दिखाई दे जाएगा यानि उपर जो भी ID proof आपने select किया होगा उसी की copy यहाँ पे आपको upload करनी है और यह PDF फाइल में आपको upload कर लेनी है अगर आपकी JPG फाइल है तो आप उसे PDF में online convert कर सकते हैं और वो file यहाँ पे आपको upload कर देनी है उसके बाद last में देखिए आपको एक capture का option दिखाई दे जाएगा इस समय यहाँ पे आपको कोई भी capture show नहीं कर रहा है अगर यहाँ पे आप refresh करने की गोशिश करेंगे तो भी आपको capture show नहीं करेगा तो जिस समय यह वीडियो मैं बना रहा हूँ उस समय यह feature काम नहीं कर रहा है इसलिए हम आगे के process को follow नहीं कर पा रहा है आपकी condition में हो सकता है यहाँ पे आपको capture show कर जाए तो आपको यह सबी detail fill करने के बाद में नीचे verify eligibility का option मिलेगा इस पे click करना है और जैसी आप click करेंगे तो यह आपको बता देगा कि आईश्मा list में new enrollment के लिए यहाँ पे आप eligible है या फिर नहीं अगर आप eligible होंगे तो आपके सामने आगे का process आ जाएगा जिसमें आपको KYC वगारा complete करनी होगी और उसके बाद में आपकी जो request है यहाँ पे submit हो जाएगी तो इस तरीके से यहाँ पे आप इस new enrollment के feature का use कर सकते हैं हाला कि फिलहाल यह new enrollment का feature यहाँ पे काम नहीं कर रहा है यहाँ पे आपको capture की दिक्कत देखने को मिलेगी लेकिन 2-3 दिन में या फिर जल्दी इस problem को यहाँ पे solve कर लिया जाएगा क्योंकि यह feature जल्दी यहाँ पे add किया जाएगा और यहाँ पे आपको दुबारा से new enrollment इस तरीके से search नहीं करना पड़ेगा हो सकता है home page पे इस new enrollment के feature को add कर दिया जाए बगेर login किये यहाँ पे आपको new enrollment का feature देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जब आप login करेंगे उसके बाद यहाँ पे आप URL में आ करके new enrollment टाइप करेंगे तो यह option यहाँ पे आपको देखने को बिल जाएगा उमीद है आप सभी को यह वीडियो पसंदाई होगी वीडियो पसंदाई हो तो वीडियो को like कीजेगा अपने friends और family के साथ में share कीजे साथे साथ वीडियो से related कोई भी सवाल है तो इस वीडियो का नेचे comment box में जाके आप लिख सकते हैं तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही मैं आपसे मिलूँगा एक और नई वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत